नमस्कार स्वागत आपका निउस नाइटीन में और मैं हूँ आपके साथ सिम्ता शर्मा तो चलिए नज़र डालते हैं आपकी साथाइक जीवन पे कि क्या कुछ नया होने वाला है और किस तरीके कि आपके इन साथाइक दनों में कुछ गटित होने वाला है सिदा दिखाते अपने साथाइक राशी वालों के शस्त्रु पक्षन उक्सान पहुचान की कोशिस करेंगे लेकिन एक नहीं चल पाएगे सयम नतमस्तक होंगे आपका रुका हुआ काम चल पड़ेगा स्वास्ते नरम गरम बना रहेगा और प्रेम और संतान की इस्तिती पर ध ध्यान देनी की जरूरत हैं व्यापारिक दस्ट कोड से उत्तम समय हैं शनी देव की अराधना करती रहें ब्रशब राशी वाले आज के दिन अपनी और बच्चों की सियत पर ध्यान देनी की जरूरत हैं पैत्रक संपति की इस्तिती अच्छी है प्रेम में थोड़ा सा मन हो सकती है प्रेम के स्वास्ते को लेकर चिंता हो सकती है व्यापार सही चल रहा है लेकिन आज के दिन शनी देव की अराधना जरूर करें मितुर राशी वाली आज अपनी जीवन में और आपको अपनी संतान के स्वास्ते पर ध्यान रखें प्रेम में न पड़ें और ग्रह करें आज के दिन व्यापार एक लाब होता रहेगा स्वास्ते की इस्तिती पर भी ध्यान दें लेकिन फिलाहाल स्वास्ते आपका ठीक है प्रेम में दूरी थोड़ी सी तू तू में में हो सकती है अभी आपका व्यापार और स्वास्ते अच्छी इस्तिती में चल रहा है आज आपके प्रेम में संतान की ओर से कुछ कुछ मिजाज बने हुए है अच्छा कर रही है आपकी संतान निवेश से अभी भी बचे वाली पर नियंतर डखें और हरी बस्तू अपने पास रखें कन्या राशी वालों का ओजस्वी तेजसी वना रहेगा सितारों की तरहे चमकते दिखाई देंगे आपका कदम बढ़ रहा है स्वास्ते अच्छा है और प्रेम और व्यापार का पूरा-पूरा साथ मिल रहा है आज की दिन हरी बस्तू अपने पास रखें तुला राशी वाले मानसिक परेशान से गुजरेंगे आपका मन व्यथित रहेगा स्वास्ते पर भी ध्यान देनी की जरूरत है खर्च से मन परेशान रहेगा प्रेम संतान व्यापार और सब साथ देगा परन्तु आज की दिन पीली वस्तू का दान करें स्वास्ते की इस्तती अच्छी रहेगी और प्रेम और व्यापार का भी पूरा पूरा साथ मिलेगा सुखद समय दिखाई पड़ रहा है संतान और प्रेम का पूरा पूरा साथ मिलेगा गड़े जी की अराधना करते रहें आज के दिन मकर राशी वारे परिष्टित्या थोड़ी अलुकुल रहेगी उनकी फिर भी अभी संतान प्रक्ष्ट से और व्यापारिक जोखिम बना हुआ है बाकी सब ठीक ठाक होता रहेगा भाग साथ देने लगा है लेकिन आज की दि किसी परिशानी में पढ़ सकते हैं संतान और प्रेम से भी बहुत उम्वीद न करें थोड़ा मध्यम रखें और बचकर पार करें आज के दिन हरी बस्तु पास में रखें और गड़े जी की अराधना करें मेन राशी वाली जीवन साथी का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा आपस का मन मुटाब दूर होगा रोजी रोजगार में तरक्की करेंगे स्वास्ते अच्छा रहेगा और प्रेम और व्यापार का पूरा पूरा साथ रहेगा आज के दिन हरी बस्तु का दान करें और भगवा और भोले नात की अराधना करें साथाइक राजशे में फिलाल इतना ही बने रहें न्यूज नाइटीर के साथ नमस्कार